अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आज का ये लेक्चर human skeleton के बारे में होगा। second year biology का ये टॉपिक है। आप लोगों को पता है कि इंसान का स्केलेटन एंडोस्केलेटन होता है और endo mean inside, human skeleton inside body है। अगर इससे थोड़ा सा आप पीछे आएँ तो आपको पता लगेगा कि there are three types of skeleton. आपके बुक में लिखा हुआ है कि स्केलेटन दरअसल बॉडी का कोई भी जो हार्ड पार्ट है जो बॉडी को सपोर्ट देता है उसको स्केलेटन कहते हैं। स्केलेटन की तीन टाइप्स हैं। Number one hydrostatic skeleton. Word hydro mean water, यानी ये वाटर वाला स्केलेटन है। अब वाटर स्केलेटन कैसे हो सकता है? दरअसल कुछ जानदार ऐसे हैं कि ये एक जानदार की जैसे बॉडी है, इसकी बॉडी के अंदर ना सेंटर में वाटर मौजूद होता है जो इसकी बॉडी को सपोर्ट प्रोवाइड करता है। अगर इस तरह से वाटर किसी जानदार की बॉडी के अंदर टर्जिडिटी प्रोवाइड करे तो उस जानदार के स्केलेटन को हम हाइड्रोस्टैटिक स्केलेटन कहते हैं। और ये पाया जाता है एनिलिड में यानी अर्थवर्म वगैरह में, और नाइडेरिया के जानदार में यानी कि सी एनीमोन वगैरह में। दूसरे स्केलेटन की टाइप होती है एक्सो, जो कि आउटसाइड बॉडी होता है, और ये पाया जाता है आर्थ्रोपोड में यानी इंसेक्ट वगैरह में, और फाइलम मोलस्का के जानदारों में यानी कि ये जो स्नेल वगैरह है, सिपिया वगैरह है। तीसरा है एंडोस्केलेटन, जो कि इनसाइड बॉडी होता है, बोन्स पर मुश्तमिल, और ये वर्टिब्रेट्स में होता है। अब ये आप एक डायग्राम देख रहे हैं, ये अर्थवर्म की है, इसकी बॉडी के अंदर ये आपको ट्यूब नज़र आ रही है, ये वाली, ठीक है, ये पानी से भरी हुई ट्यूब है और यही उसका स्केलेटन है। इस जिस तरह से किसी टायर के अंदर हवा भरी हुई होती है, जिस तरह से फुटबॉल के अंदर हवा भरी हुई होती है, उस तरह इसका हिसाब होता है कि अंदर पानी होगा, जानदार की बॉडी टर्जिड रहेगी, सीधी रहेगी, वाटर निकल जाएगा, जानदार की बॉडी ढीली पड़ जाएगी। और ये है जी एक नाइडेरियन यानी सी एनीमोन, इसकी बॉडी में भी आप देख रहे हैं ये बॉडी का एक कटा हुआ हिस्सा दिखाया गया है, यहाँ पे वाटर भरा हुआ होता है इस सारे एरिया में, ठीक है। यहाँ पे इसका ये माउथ है, ये माउथ को खोलकर अपने अंदर यहाँ पे वाटर भर लेता है और फिर अपने माउथ के अंदर मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करके इस माउथ को बंद कर लेता है। अब अंदर वाटर मौजूद होता है, वो वाटर इसके टेंटिकल्स में यानी इनमें चला जाता है और इसको टर्जिडिटी देता है, यूँ इसकी बॉडी टर्जिड रहती है। ये दूसरा स्केलेटन है जो ये भी एक हाइड्रोस्टैटिक स्केलेटन है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी, यानी ये जो अंदर इसके ये पूरी कैविटी है ये वाली, इसको कहते हैं gastrovascular cavity. And the mouth can close, mouth close करके and trap fluid inside the cavity, अंदर फ्लूइड भर लेता है, यूँ इसकी बॉडी टर्जिड रहती है। आगे बढ़ते हैं जी, देखते हैं ये एक एक्सोस्केलेटन कुछ जानदारों के आप देख रहे हैं। ये जो सारे एक्सोस्केलेटन इस वक्त आपके सामने ये मोलस्का के जानदारों के जो सॉफ्ट बॉडी वाले जानदार हैं, शेल वगैरह। और ये एक इंसेक्ट का एक्सोस्केलेटन दिखाया गया है, ये आप बाहर से देख रहे हैं, बहुत हार्ड है इसका ये शेल, दरअसल ये एक्सोस्केलेटन है। और ये एक्सोस्केलेटन का स्ट्रक्चर है कि एक्सोस्केलेटन में एक एपिक्यूटिकल होती है आउटर लेयर, फिर एक एंडोक्यूटिकल है, और फिर ये एपिडर्मस सेल्स है, यानी स्किन है उसकी। आगे बढ़ते हैं, ये एक और इंसेक्ट है, उसका एक्सोस्केलेटन है, बहुत हार्ड है। ये आर्थ्रोपोड्स के कुछ एक्सोस्केलेटन वगैरह। अब आ जाता है जी इंसान का स्केलेटन, जो कि हमारा आज मेन टॉपिक है, एंडोस्केलेटन। एंडोस्केलेटन इंसान का दो हिस्सों पर मुश्तमिल होता है, axial skeleton and appendicular skeleton. Axial mean ऊपर वाला। इस वक्त ये जो आप डायग्राम में देख रहे हैं ब्लू वाला ये स्केलेटन, ये सारा एक्सियल स्केलेटन है। इसमें चार हिस्से होते हैं, number one skull, number two vertebral column, number three ribs and number four ये चेस्ट बोन जिसको स्टर्नम कहते हैं। चार हिस्सों पर मुश्तमिल एक्सियल स्केलेटन। बाकी जो बच गया है वो अपेंडिकुलर है। अब इस डायग्राम में आप देख रहे हैं वाज़ेह तौर पे एक्सियल स्केलेटन में अभी मैंने बताया जो हमारा मरकजी यानी मेन स्केलेटन है ये सारा ठीक हो गया। और जो अपेंडिकुलर स्केलेटन है, अपेंडेज दरअसल कहते हैं बाजू को, तो जो बाजू वगैरह और जो टांगे वगैरह है वो हमारे अपेंडिकुलर स्केलेटन में आ जाते हैं। जैसे कि अपेंडिकुलर स्केलेटन में ये हमारी दोनों बाजू, दोनों लेग्स, इसके अलावा ये हिप वाली बोन्स ये वाली और ये कंधे आ जाते हैं। आगे जी एक्सियल स्केलेटन के हम डिटेल्स देखते हैं। एक्सियल स्केलेटन का पहला पार्ट है स्कल। ये जो आप देख रहे हैं ये स्कल है, ये वाली सारी ये खोपड़ी है। खोपड़ी यानी हमारे सर में जितनी भी हड्डियां हैं वो स्कल कहलाती है। अब उस स्कल में भी दो किस्म की बोन्स है। स्कल में टोटल बोन्स कितनी है पहले मैं आपको बताता जाऊँ। हमारी स्कल में टोटल बोन्स हैं ट्वेंटी टू, बाईस हड्डियां हैं। वो बाईस हड्डियां दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। Number one cranial bone, total twenty two bones है, उनमें से एट बोन्स क्रेनियल है। क्रेनियल मीन ब्रेन, ऐसी बोन्स जो हमारा ब्रेन बनाती हैं, ब्रेन। अब जी वो ब्रेन वाली बोन्स ये है, ये हमारे ब्रेन को कवर कर रही है, इतनी बोन्स ये सारी। अब इस क्रेनियल बोन्स में कुछ बोन्स के नेम मैं आपको बताता हूँ। जैसे ये एक पेयर्ड बोन है ये वाली, इसके नेम है प्राइटल, ये हमारे दोनों साइड पे सर में है। ये सामने वाली बोन है फ्रंटल, ये भी पेयर्ड है, दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। ये ऑक्सीपिटल है, पीछे बिल्कुल बैक पे, ये एक ही होती है, सिंगल बोन है। ये टेम्पोरल है कान के पास, ठीक है। ये सफिनॉइड है ये वाली, और ये एथमॉइड हो गई, ठीक हो गया। अब ये मैंने इन बोन्स को याद रखने का एक तरीका भी आपको बताया, ये बड़ा इजी है। एक वर्ड याद आपने रखना है, old people from Texas eat spider. ये लफ्ज़ आपने याद रखना है, old people from Texas eat spider, यानी टेक्सास के पुराने लोग मकड़ियाँ खाते थे। अब इसमें से ओल्ड से मुराद आपने लेनी है ऑक्सीपिटल, पेराइटल पीपल यानी पेराइटल, एफ से फ्रंटल, टी से टेम्पोरल, ई से एथमॉइड, एस से सफिनॉइड। अब इसमें याद रखें कि इसमें कुछ बोन्स पेयर्ड हैं, कुछ अनपेयर्ड है। पेयर्ड बोन्स कौन सी हैं? ये वाली टेम्पोरल, और पेराइटल, ये बोन्स दो दो हैं, पेराइटल भी दो हैं और टेम्पोरल भी दो हैं, बाकी ये भी एक हो गई, ये भी वन, ये भी वन और ये भी वन, एक बोन्स पूरी हो गई। यानी आपने सिर्फ याद रखना है कि जो पीपल है और जो टेक्सस है ये डबल डबल है, बाकी सिंगल बोन्स है। आगे बढ़ते हैं जी, देखते हैं फेशियल बोन्स कौन सी है। इस डायग्राम में आपको जितनी भी बोन्स नज़र आ रही हैं ये फेशियल बोन है। नीचे से शुरू करता हूँ, ये हमारी चिन हो गई, ठीक है, ठोड़ी। इस ठोड़ी की हड्डी के अंदर एक ही हड्डी होती है हमारी चिन में जिसका नेम है मैंडिबल। मैंडिबल के बाद जो नाक के नीचे हड्डियां हैं मैग्जिला, ये दो हड्डियां हैं, एक ये वाली और दूसरी ये वाली। मैग्जिला के बाद ये नाक के सेंटर में ये एक ही हड्डी है सिर्फ जिसका नेम है वोमर, ठीक है। फिर ये, ये जो उभरी हुई हड्डी हमारी होती है कानों के पास, जाइगोमैटिक, ठीक है। ये, ये हड्डी हमारे मुंह के अंदर होती है, तालू, पैलाटाइन। पैलाटाइन किसको कहते हैं? तालू को कहते हैं, तालू। अच्छा जी, फिर ये आंखों के पास ये हड्डी, दो हड्डियां होती है, यहाँ भी यहाँ भी, लैक्रिमल। और ये नाक के ऊपर छत पे नेज़ल है। और ये हड्डियां कान के यहाँ पे, ये, ये कौन का कहलाती है, कौन का कोके से याद रखिए। ये हड्डियां हो गई जी। ये टोटल कितनी हड्डियां हैं? फोर्टीन। तो फोर्टीन फेस में पाई जाती है फेशियल, और जो एट बोन्स है वो ब्रेन में पाई जाती है, ब्रेन को कवर करती है, वो क्रेनियल है। तो टोटल ट्वेंटी टू हो गई। अब इनको याद रखने का भी तरीका है, wine can not make my pet zebra laugh. एक फनी सा सेंटेंस है, वाइन शराब को कहते हैं, यानी शराब मेरे पेट ज़ेबरा को लाफ नहीं करवा सकती, मेरा पेट ज़ेबरा शराब पीता है लेकिन हंसता नहीं है। अब इसमें वी से वोमर, सी से कॉनका, एन से नेज़ल, एम से मैंडिबल, एम से मैग्जिला, पी से पैलाटाइन, जेड से जाइगोमैटिक, एल से लैक्रिमल। इसमें सिर्फ ये जो वोमर है ये अनपेयर्ड है, यानी ये सिंगल बोन होती है। इसके अलावा मैंडिबल भी एक ही होती है, बाकी तमाम बोन्स डबल डबल हैं। ये भी पेयर्ड है, ये भी पेयर्ड है, नेज़ल भी, मैग्जिला भी पेयर्ड है, पैलाटाइन भी पेयर है, जाइगोमैटिक भी पेयर है, लैक्रिमल भी। फोर्टीन पूरी हो गई। इनको गिने सबको, ये एक दो तीन चार पाँच छः छः बारह हड्डियाँ ये हो गई पेयर्ड, तेरह चौदह, फोर्टीन बोन्स हमारे फेस की पूरी हो गई और यूं स्कल वाला टॉपिक कंप्लीट हो गया। आगे आते हैं जी, स्कल के बाद हमारा दूसरा पोर्शन है वर्टिब्रल कॉलम। ये आप सारा देख रहे हो वर्टिब्रल कॉलम, जो कि हमारी स्कल से शुरू होता है, खोपड़ी से, और ख़त्म होता है हिप पे आके। ये वर्टिब्रल कॉलम को आप उन रीजन में डिवाइड कर सकते हैं। ये मोहरों पर मुश्तमिल होता है। पहले मैं आपको मोहरे भी दिखाता हूँ। ये आप देख रहे हैं वर्टिब्रल कॉलम, इसमें ये एक वर्टिब्राई है, ये दूसरा वर्टिब्राई है, ये तीसरा वर्टिब्राई है, ठीक है। यानी कि एक वर्टिब्राई इतना है, इतना, ये एक वर्टिब्राई है। काफ़ी क्लियर डायग्राम है, लेकिन यहाँ पे ये टूटा हुआ दिखाया गया है, इसमें कोई बेंडिंग सी आ गई है, ठीक है। तो वर्टिब्रल कॉलम में टोटल कितने वर्टिब्राई होते हैं? याद रखें वर्टिब्रल कॉलम में टोटल 33 होते हैं बच्चों में, बेबी में, लेकिन हम में होते हैं सिर्फ 26 वर्टिब्राई अडल्ट में, यानी बच्चे के अंदर ज़्यादा होते हैं। दरअसल बेबी में ज़्यादा इसलिए होते हैं क्योंकि बाद के अंदर काफ़ी सारे वर्टिब्राई जब बेबी मैच्योर होता है तो फ्यूज़ हो जाते हैं बड़े होके। अब इसको कुछ रीजन में डिवाइड किया गया है। सबसे पहले जो हमारी गर्दन के रीजन में ये वाले वर्टिब्राई है, इनको कहते हैं सर्विकल, और इनकी टोटल तादाद है 7। फिर सर्विकल मीन नेक, तो ये नेक वाले रीजन में आ जाते हैं। थोरेसिक, थोरेसिक चेस्ट वाले रीजन में है, तो चेस्ट वाले रीजन में कितने हैं टोटल? 12। यानी हमारी जितनी रिब्स है ना, यानी हर एक वर्टिब्राई से दरअसल रिब्स निकल रही है, ये आप देख रहे हैं रिब्स, तो जितने आ, हमारी रिब्स हैं उतने ही थोरेसिक वर्टिब्राई है, यानी 12। फिर है लंबर, लंबर कहते हैं दरअसल एब्डोमेन को, यानी पेट को। तो एब्डोमेन में जितने भी वर्टिब्राई है वो कहलाते हैं लंबर, जो कि सिर्फ 5 है। ये दोनों नीचे वाले, कौन से नीचे वाले? ये सैक्रम एंड कॉक्स जिनका नेम है, यानी कि ये ये इतना रीजन, ये पूरे पेल्विक कहलाते हैं। इन दोनों को ओवरऑल क्या कहते हैं? पेल्विक। ये 9 है पेल्विक, पी से लिख देता हूँ पेल्विक। टोटल इनकी तादाद 9 है और ये भी दो हिस्सों में डिवाइडेड है। ये मैं आगे आपको डायग्राम दिखाता हूँ क्लियर। ये देखें जी, ये पेल्विक है और ये हमारे पेल्विक रीजन के वर्टिब्राई है, ये वाले सारे ही। इसको दो हिस्सों में डिवाइड किया गया है। ये हिस्सा ऊपर वाला सैक्रम है जिसमें टोटल 5 वर्टिब्राई फ्यूज हो चुके हैं, मिक्स हो चुके हैं, और ये नीचे 4 वर्टिब्राई है छोटे छोटे, ये 1, ये 2, ये 3 और ये 4, ये 4 है। तो ऊपर वाले रीजन को जिसमें 5 वर्टिब्राई फ्यूज है उसको कहते हैं सैक्रम, नीचे वाले को कहते हैं कॉक्स जिसमें 4 है, और ये दोनों मिला के बन जाते हैं 9। तो जी वर्टिब्रल कॉलम पूरा हुआ। अब आ गया जी तीसरा पार्ट जो कि है रिब केज, यानी पसलियां जो पिंजरा बना रही हैं। अब कितनी रिब्स हैं हमारे अंदर? 12 पेयर ऑफ रिब्स हैं, और ये किससे अटैच हैं? ये इस सीने के हड्डी यानी स्टर्नम से अटैच है। और किधर से निकल रही हैं? इस वर्टिब्रल कॉलम यानी कि रीढ़ की हड्डी से निकल रही हैं। अब ये देखें निकल के आके यूं घूम के आके इससे अटैच है, किससे? हमारी चेस्ट बोन से। और कुछ डायरेक्टली अटैच है, यानी कि ये वाली, ये वाली और ये डायरेक्टली अटैच है। कुछ जो है वो नीचे से इस आर्च के ज़रिए से अटैच है। इस आर्च को कहते हैं कोस्टल आर्च, ठीक है, ये कार्टिलेज की बनी हुई है कोस्टल आर्च। और एंड वाली दो रिब्स जो हैं, ये वाली और ये वाली, ये अटैच नहीं है कोस्टल आर्च के साथ, यानी ये डायरेक्टली या इनडायरेक्टली अटैच है ही नहीं सीने की हड्डी से। इन दोनों को कहते हैं floating ribs. Last two pairs of rib are floating rib, ये किडनी को प्रोटेक्ट करती होती हैं। अब जी ये रिब केज आप देख रहे हो, इसके अंदर इंटरनल ऑर्गन मौजूद है और रिब केज के अंदर जो स्पेस है उस स्पेस को बोलते हैं थोरेसिक कैविटी। आगे बढ़ते हैं, अपेंडिकुलर स्केलेटन देखते हैं। अपेंडिकुलर स्केलेटन में अपेंडेज शामिल है, यानी हमारे बाजू शामिल है, हमारी दोनों बाजू, दोनों लेग्स, और ये पेल्विक गिर्डल और ये कंधे यानी पेक्टोरल गिर्डल। अब जी ये इस डायग्राम में भी वही चीज़ दिखाई हुई है। और पहले कंधों को डिस्कस करते हैं, कंधे कैसे होते हैं, या जो हमारा पेक्टोरल गिर्डल है इसको बोलते हैं पेक्टोरल गिर्डल। ये जो शोल्डर हैं आपके, पेक्टोरल गिर्डल में बेसिकली दो ही बोन्स हैं, एक ये वाली क्लेविकल है, क्लेविकल हमारे कंधे को इससे जोड़ रही है स्टर्नम के साथ, ये देख रहे हैं आप स्टर्नम से अटैच कर रही है। और दूसरी ये बड़ी सी हड्डी ये वाली, इसका नेम होता है स्कैपुला। हमारी बुक के ऊपर एक सुपर स्कैपुला भी लिखा हुआ है, उसने कहा है क्लेविकल स्कैपुला, यानी टोटल चार बोन्स है सिर्फ हमारे बेसिकली इस शोल्डर में, दो ये वाली हो गई, दो ये वाली हो गई। अच्छा, यहाँ पे थोड़ा सा और क्लियर है डायग्राम कि ये जी है क्लेविकल, जिसको हंसली कहते हैं, हंस की हड्डी भी कहते हैं, इसको कॉलर बोन भी कहते हैं, इसको ब्यूटी बोन्स भी कहते हैं। और ये वाली हड्डी क्लेविकल है, ये भी पहले दो होती है, एक सुपर स्कैपुला एक स्कैपुला, बाद के अंदर ये मिक्स हो जाती है, ठीक है, स्कैपुला सुपर स्कैपुला। अब जी आ जाते हैं हमारे बाजू के ऊपर। बाजू में हड्डियां आप देख रहे हैं, तीन हड्डियां हैं, एक ये वाली और दो हड्डियां यहाँ पे है। मसल अटैच होते हैं एक तरफ से स्कैपुला के साथ और दूसरी तरफ से ये बाइसेप मसल है ये वाला, और दूसरी तरफ से ये अटैच है इस रेडियस और अल्ना के साथ। इन बोन्स के मैं आपको नाम भी बताता हूँ, यानी ये मसल का प्रॉक्सिमल एंड है, ये मसल का डिस्टल एंड है, और मसल कॉन्ट्रैक्ट होगा, ये इस जॉइंट को यहाँ से मूव करवाएगा। अब इन बोन्स के मैं भी मैं आपको नाम बताता हूँ। ये जो ऊपर वाली बोन्स है सिर्फ एक आपके बाजू में, इसका नेम है ह्यूमरस। यहाँ पे नीचे दो बोन्स है, एक रेडियस है, दूसरी अल्ना है। ह्यूमरस रेडियस अल्ना, यानी दोनों बाजू में मिला के टोटल सिक्स बोन्स होती हैं। आगे आते हैं जी, हाथ में देखते हैं, अपने हाथ को देखिए उसमें कितनी बोन्स है भला। आपके सिर्फ एक हाथ में 27 बोन्स है। इतनी बोन्स कैसे हैं मैं बताता हूँ। ये हमारी हड्डियाँ जी कार्पल्स, इनको कहते हैं कार्पल, ठीक है। कार्पल को उर्दू में कह सकते हैं कलाई की हड्डियाँ। ये कौन सी हड्डियाँ हो गई? कलाई की हड्डियाँ। कितनी है कलाई में हड्डियाँ? एट। छोटी छोटी ये आप देख रहे हैं, ये ये वाली, फिर ये वाली और फिर ये वाली, यूं आठ बोन्स है, फोर फाइव सिक्स सेवन एट। फिर जी आपकी हथेली, हथेली की हड्डियों को कहते हैं मेटाकार्पल। ये कौन सी हड्डियां हो गई? हाथ की हड्डियां, हैंड की बोन्स। कितनी है? फाइव।
और इनको भी नेम दिए जाते हैं। ये आपका एक्चुअली अंगूठा होता है, थंब होता है, ये फिर पहली फिंगर, दूसरी फिंगर, तीसरी, चौथी, पांचवी। अब ये आपकी सारी फिंगर्स की बोन्स है जिनको फेलेंजेस कहते हैं। ये कौन सी बोन हो गई जी? फिंगर्स की बोन्स, एफ आई लिख देता हूँ। अब फिंगर्स में हर बोन में, हर फिंगर में देखें तीन, इसमें भी तीन, इसमें भी, इसमें भी थ्री और इसमें सिर्फ टू है। तो टोटल कितनी हो गई? एट कार्पल्स हो गई, फाइव मेटाकार्पल हो गई और फोर्टीन फेलेंजेस हो गई। कितनी बन गई? Fourteen plus five nineteen, nineteen plus eight twenty seven. तो यूँ आपके एक हैंड में ट्वेंटी सेवन है और दोनों हैंड्स में मिला के फिफ्टी फोर बोन्स है जो कि सबसे ज़्यादा है। अब ये आ गया जी पेक्टोरल गिर्डल यानी हिप की बोन्स। हिप में बेसिकली ये हिस्सा तो रीढ़ की हड्डी वाला ही है, ठीक है, पेक्टोरल गिर्डल का ही, ये वर्टिब्रल कॉलम का ही हिस्सा है, पढ़ चुके हैं सेक्रम एंड ये कॉक्स वगैरह। हिप में सिर्फ दो बोन्स हैं, एक ये वाली और एक ये वाली। ये भी अडल्ट में सिर्फ एक ही बोन है, यानी ये पूरी ये वाली सिर्फ एक बोन्स है, लेकिन बेबी के अंदर ये तीन डिफरेंट बोन्स होती है जो बाद में फ्यूज होती है। कैसे फ्यूज होती है मैं आपको ये भी दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देखिए ये बड़ी बोन जो है इसका नेम है ईलियम, ये लिखा हुआ है, और ये वाली बोन है इसका नेम है प्यूबिक, तो ईलियम प्यूबिक, और ये नीचे जो है इसका नेम है इस्चियम। अब ये जब मुकम्मल तौर पे फ्यूज हो जाए फिर इसको एक ही बोन समझते हैं और वो बोन होती है हिप बोन, ये वाली। तो दो बोन्स यहाँ पे हो गई। अब ये भी दिखाया हुआ है इसमें इलियम, इस्चियम, प्यूबस वगैरह। और यहाँ पे देखिए ये जो इस्चियम है इसके साथ अटैच है हमारी ये थाई बोन। थाई बोन का नेम होता है फीमर, जो रान की हड्डी है, पट की हड्डी है जो। अब लेग्स पे आ जाते हैं जी। लेग में ये ऊपर वाली बोन है जिसका नेम है फीमर, थाई बोन कहलाती है। यहाँ पे अगेन बाजू की तरह दो हड्डियाँ, एक का नाम है फि-, फिबोला, एक का नाम है टिबिया। तो फीमर, टिबिया, फिबोला, ये दोनों लेग्स में कुल बोन्स कितनी है? सिक्स बोन्स है। ये दिखाया हुआ है जी, टिबिया कौन सी है, फिबोला कौन सी है। टिबिया जो बड़ी हड्डी है जो सामने आपको नजर आती है वो है, फिबोला छोटी हड्डी है, थोड़ी सी साइड पे और थोड़ी सी बैक पे होती है। इसके साथ भी मसल्स अटैच होते हैं जो इस बोन्स को हरकत देते हैं। लो जी, लास्ट है हमारा फीट। फीट में कितनी बोन्स है? फीट के अंदर बिल्कुल हैंड्स की तरह ही होते हैं, लेकिन उनके नेम होते हैं टॉर्सल, मेटाटॉर्सल और आखिर पे फेलेंजेस। अब टॉर्सल कौन सी हड्डियाँ होती हैं? ये होती है जी एड़ी की हड्डियाँ, जो आपकी एड़ी है पैर की। और फिर एड़ी के बाद ये हड्डियाँ मेटाटॉर्सल कौन सी है? ये आपकी पैर की हड्डियाँ हैं, फीट की हड्डियाँ, पैर।
और फिलेंजेस जो मैंने पीछे बताया था, जो उंगलियां हैं पैर की। अब ये हड्डियां यानी कि इतनी, ये हड्डियां कौन सी हो गई? टार्सल। और ये हड्डियां मेटाटार्सल हो गई, ये इतनी आपके पैर की हथेली। ये उंगलियां हो गई, ये अंगूठा है, अंगूठे में सिर्फ दो हैं, बाकी सब में तीन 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 तीन। तो ये फिलेंजेस यानी कि फिलेंजेस टोटल कितने हैं? फोर्टीन, एक कम है फिफ्टीन से फोर्टीन। और टार मेटाटार्सल कितने हैं? फाइव, जितने पैर की उंगलियां हैं उतने। और ये जो टार्सल है ये कितने हैं? एट। तो एट प्लस फाइव प्लस फोर्टीन तो ट्वेंटी फोर, आपके एक फीट में ट्वेंटी फोर बोन्स होती हैं। तो ये था आज के लेक्चर human skeleton के बारे में। आई होप आपको सारी समझ आ गई होगी। अगर कोई क्वेश्चन है वो मुझसे कर लीजिए। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।